चालाक मुर्गे और गीदर की शिक्षाप्रद कहानी किसी तरह मुर्गे को दबोच कर पेच पूजा कर सके उसने मुर्गे को बहला फुसला कर अपने काबू में करने का निश्चय किया और उसके पास पहुच कर बोला मेत्र मैं तुम्हारी आवाज सुनकर तुम्हारे पास आया हूँ तुम्हारी आवाज बहुत ही सुरीली है, कानों में मिश्वी भूल जाती है, मन करता है, दिन भर सुनता रहू, क्या तुम्हे एक बार मुझे अपनी सुरीली आवाज सुनाओगे मुर्गी की कभी किसी ने इतनी प्रशंसा नहीं की थी, वो गीदर की बात सुनकर मुर्गा खुशी से फूला नहीं समाया और उसे अपनी आवाज सुनाने के लिए जोर जोर से कुक दू कुक करने लगा गीदर इसी फिराक में था, उसके देखा की मुर्गे का ध्यान उसकी ओर नहीं है, इसलिए अवसर पाकर उसने मुर्गे को अपने मुँँ में दबा लिया और जंगल की ओर भागने लगा जब वो जंगल की ओर भाग रहा था, उस समय गांव वालों की द्रिष्टी उस पर पढ़ गई वे लाठी लेकर उसे मारने के लिए दोड़े, गीदर दर के मारे और तेजी से भागने लगा मुर्गा अब तक उसकी मुँँ में दबा था, तब तक उसने उसके चंगल से बचकर निकलने का एक उपाय सोच लिया था वो भागते हुए गीदर से बोला, देखो गीदर भाई, ये गांव वाले मेरे कारण तुम्हारा पीछा कर रहे हैं वे तब तुम्हारा पीछा करना छोड़ेंगे, जब तुम उनसे कहोगे कि मैं तुम्हारा हूँ, उनका नहीं ऐसा करो, तुम उनहीं बोल दो गीदर मुर्गे की बातों में आ गया और पलत कर बोलने के लिए अपना मुँँ खोल लिया लेकिन जैसे ही उसने मुँँ खोला, मुर्गा उल गया और गांव वालों के पास चला गया इस तरह अपनी चतुराई से उसने अपनी जान बचाए कहानी से सीख, संकट के समय बुद्धिमानी से काम लेना चाहिए